हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं Macher bhorta, यानी कि मछली का भरता। इंटरेस्टिंग है ना? तो ये एक बंगाली क्यूजिन है। इसे बंगाल में बहुत ही पसंद किया जाता है और बंगाली लोग इसे बहुत ही शौक से बनाते और खाते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक ये नई यूनिक सी रेसिपी ट्राई की जाए। तो मुझे तो ये बहुत ही पसंद आया। इसे गर्मा गर्म दाल चावल के साथ चटनी के जैसे इसे सर्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनेगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे हाफ के जी के करीब रेहू मछली लेंगे। इसे अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर और स्वाद अनुसार नमक, साथ ही हाफ टी स्पून अदरक लहसुन पेस्ट। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने की तरफ। तो इधर मैंने एक पैन चढ़ाया है गैस पे। अब हम इसमें Mustard oil डालेंगे हाफ कप के करीब। इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। अब हम इसमें एक एक करके सारे पीसेस डालेंगे और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसे हमें हाई फ्लेम पे एक साइड दो तीन मिनट तक फ्राई कर लेना है। जब ये ब्राउन कलर का हो जाएगा तब हम इसे इस तरीके से पलट कर दूसरे साइड भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं। तो हमें इसे अच्छे से पाँच छः मिनट तक दोनों साइड से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। जब मछली हमारी फ्राई हो जाएगी तब हम इसे एक एक करके निकाल कर साइड में रख लेंगे इस तरीके से। तो फ़िश हमने फ्राई कर लिया है। अब हम सेम पैन में टू टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें आठ दस सूखी हुई लाल मिर्च डालकर क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई कर लें इस तरीके से चलाते हुए। तो मिर्च हमारे जब अच्छे से ब्राउन हो जाए तब हम इसे निकाल कर साइड में रख लेंगे। फिर हम इसमें आठ दस लहसुन की कलियाँ इसमें डालेंगे छीली हुई और इसे भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, जब ये अच्छे से अंदर तक फ्राई हो जाएं तब हम इसे भी निकाल कर साइड में रख लेंगे। जब मछली पूरी तरह से ठंडी हो जाए तब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर इस तरीके से मैश करते हुए सारे कांटे निकाल लेंगे। इस प्रोसेस को आप बहुत ही ध्यान से करें क्योंकि हाथ में कांटा चुभने का डर है, हाथ में आपके कांटा चुभ सकता है। तो ये हमने अच्छे से मैश कर लिया है इस तरीके से। अब हम इसमें मिर्च, लहसुन और मिर्च डालेंगे। इसके ऊपर स्वाद अनुसार नमक डालकर हम इसे भी बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे इस तरीके से।
तो हमें लहसुन और मिर्च को बहुत अच्छे से बारीक बारीक ऐसे इस तरीके से कर लेना है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ एक प्याज डालेंगे, साथ ही बारीक कटी हुई दो तीन हरी मिर्चें, बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून के करीब सरसों का तेल ऐड करेंगे। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से हाथों से। तीखा आप यहाँ पर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने लाल मिर्च भी डाली है और स्वाद के लिए हरी मिर्चें भी डाली है। आप हरी मिर्चें स्किप कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये हमारा Macher bhorta बनकर तैयार है। इसे चटनी भी कहते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।